नमस्ते। हम लोग Savitri के पेनल्टीमेट यानी बारह बुक हैं तो ग्यारहवीं पर हैं। और यहाँ हम लोग अवतार की लीला, उस, उनकी महिमा का एक वर्णन देख रहे हैं। अवतार किस काम के लिए आते हैं, क्योंकि ये प्रश्न कई बार उठता है कि भगवान तो सर्वज्ञ हैं, सर्वशक्तिमान हैं, तो फिर उनको धरती पर शरीर धारण करने की क्या ज़रूरत है। और इस पर बहुत सारी अटकलें, फिलॉसफीज हुई हैं और उनके उस विस्तार में मैं नहीं जाना चाहता हूँ। किंतु वास्तव में अवतार कौन होते हैं? Is the descent of the supreme in matter. तो अगर हम इसको बड़े सिंपल ढंग से देखें तो वो कनेक्ट कर देते हैं मैटर को सुप्रीम के साथ। This is as simple as that. तो सुप्रीम वहाँ से क्यों नहीं कनेक्ट कर सकते? उनको एक इंस्ट्रूमेंट चाहिए ये मटेरियल बॉडी के अंदर, मटेरियल फ्रेम में। और विभूतिज भी भगवान के इंस्ट्रूमेंट होते हैं, इवन जो उनके अगेंस्ट है वो भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं एक सेंस में। लेकिन अवतार इज कॉन्शियस कि किस काम और किस मिशन से आए हैं, तो वो कनेक्ट करते हैं मटेरियल एग्जिस्टेंस को हाईएस्ट स्पिरिचुअल एग्जिस्टेंस से, और फिर नेक्स्ट लेवल मैटर के अंदर से वो मार्ग ढूंढते हैं। तो ये बड़ी अद्भुत बात है, क्योंकि अब तक तो हम लोग मार्ग ढूंढना मतलब अंदर से एक मार्ग ढूंढ लिया आपने, बाहर चले गए सृष्टि के बाहर, वो एक मार्ग है। लेकिन मैटर के अंदर से मार्ग ढूंढना यानी मैटर को ही प्रकाशित करना, उसको ही नेक्स्ट लेवल पे ले जाना ताकि वो रिस्पॉन्ड करने लगे स्पिरिचुअल ग्लो को, स्पिरिचुअल फोर्स को। ये प्रश्न कई बार उठता है ना कि लोग कहते हैं कि भगवान को प्रे करो ठीक हो जाओगे, हो जाता है, कई बार नहीं होता है, रोग रहता है शरीर में, दवाई की जरूरत पड़ती है। तो लोग प्रश्न करते हैं कि भगवान सच में ओमनीपोटेंट कि नहीं। सीधा मतलब बीच की कोई सोच नहीं है, या तो अगर भगवान है तो सब करना चाहिए और नहीं है तो वो ओमनीपोटेंट नहीं। मतलब this is the depravity of logic, क्योंकि जैसे कहते हैं ना, there are many slips between the cup and the lip. तो भगवान और जड़ तत्व के अंदर बीच में अनेकों अनेकों ऐसी शक्तियां हैं, बाधाएं हैं, कंडीशंस हैं, रिसेप्टिविटी, ओपननेस। अब जड़ तत्व अगर ओपन ही नहीं है, ग्रहणशील होना है, तो फिर हम प्रश्न उठा सकते हैं कि तो ठीक है जड़ तत्व तो ग्रहणशील नहीं है तो क्या है। हमारी ओमनीपोटेंस की जो आइडिया होती है, Sri Aurobindo कहते हैं it's like an impossible miracle. तो हमारी, हमारा आइडिया होता है नहीं ओमनीपोटेंट है, कुछ भी कर सकते हैं। अब सोचिए आप कि अगर कोई एक मच्छर है, उसको मारने के लिए न्यूक्लियर बॉम्ब का प्रयोग करेगा तो क्या होगा?
यही समस्या है। भगवान अगर अपनी एब्सोल्यूट पावर को लगाएँगे पृथ्वी पर उसको बदलने के लिए तो वो नष्ट हो जाएगी। माता जी यही कहती हैं कि डिवाइन लव ही ट्रांसफॉर्मेटिव पावर डिवाइन लव के अंदर है। लेकिन माता जी कहती हैं कि अल्टीमेटली वही ट्रांसफॉर्म करेगी डिवाइन लव, लेकिन ग्रहणशीलता चाहिए थोड़ी सी। ये सारा जो प्रयास योग का है, ये नहीं कि मनुष्य ट्रांसफॉर्म कर रहा है, कर माँ ही रही है, लेकिन ग्रहणशीलता आवश्यक है, तैयारी जरूरी है, नहीं तो वो टूट जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारी सोल तो आई है हेवन से, हेवनली साइकी, तो उसके अंदर वो स्पॉन्टेनियस वो तत्व है, रिकॉग्निशन है डिवाइन मदर का, और वो फट से टर्न कर जाती है। वो तो ये कह देती है, वो दुनिया मेरे बाबुल का घर, ये दुनिया ससुराल, whatever it means, I am not very fond of this analogy. मतलब ससुराल इतना बेकार भी नहीं होता है <laughs> होना तो ये चाहिए बाबुल के घर जैसा ससुराल बन जाए। खैर, लेकिन अब मैटर क्या कहता है? मैटर कहता है ये दुनिया मेरे बाबुल का घर, वो दुनिया ससुराल, ये दुनिया मेरा घर है। आपके अंदर अगर क्षमता है तो मुझे बदल के दिखाओ। तो अब समस्या क्या है मैटर की, जो हमने लास्ट टाइम पढ़ा, एक तो कनेक्टिंग लिंक्स हैं इवोल्यूशन की। आप किसी एक चीज को टच करके, Sri Aurobindo कहते हैं कि ये योग बाई इट्स नेचर कलेक्टिव योग है, क्योंकि ये इवोल्यूशन का योग है। तो ऐसा नहीं होगा कि एक इंडिविजुअल व्यक्ति सुप्रामेंटल बीइंग हो गया, स्पेसिमेन रेडी, उसको रख दिया म्यूजियम में, अब एक पहला तैयार हो गया, दूसरी कार आई टेस्ला की, वो तैयार। It is not like that, क्योंकि हर व्यक्ति एक दूसरे से कनेक्टेड है। आप अगर उसको डिस्कनेक्ट कर दोगे तो पूरी इवोल्यूशन की लिंक खत्म हो जाएगी। ये एक समस्या है। दूसरा है कि केवल मनुष्य आपस में इंटरकनेक्टेड नहीं है, देवता, टाइटन सब इंटरकनेक्टेड हैं। तो यदि आप एक को पुश करते हो एक दिशा में, तो सब जो चेन से बंधा हुआ है वो सब उससे प्रभावित होते हैं। और तीसरी समस्या है जो हम लोगों ने लास्ट टाइम पढ़ा था, heaven's call is rare, rare the heart that heeds. पहले तो मनुष्य ही रिस्पॉन्ड नहीं करता है। और सबसे बड़ी समस्या जो लास्ट टाइम जिस पर हम रुके थे, आई थिंक सो, इनकॉन्शियंट जो पीछे में जकड़े हुए मनुष्य को वो छोड़ता नहीं है। वो तो कहता है कि मैं तो आपको नहीं छोड़ूँगा, मैं रिलीज नहीं करूँगा। तो वो तो ऐसी बात है कि प्राइम मिनिस्टर ने सैंक्शन कर दिया, आप गए लोकल बाबू के पास, कहते नहीं हमको कोई लेना, इसमें ये डिफेक्ट है, इसमें ये टेक्निकल प्रॉब्लम है। अब आप थोड़ी हर बार प्राइम मिनिस्टर के पास जाओगे, तो एक बार आप सैंक्शन लेके आ गए, आप जाओगे इमीडिएट उसके व्यक्ति के पास, वो भी करप्ट है, तो वो कहेगा नहीं नहीं हाँ रिलीज कर दिया है प्राइम मिनिस्टर ने, लेकिन ये इसमें ना एक टेक्निकल प्रॉब्लम है। अब you will not go to the prime minister की टेक्निकल प्रॉब्लम क्या है, वो तो यही कहेंगे कि आप जो लोकल, उसके ऊपर जो ऑफिसर है उसके पास चले जाओ। अब ये और बात है कि मोदी जी ने एक नया तरीका निकाल दिया, सब डिजिटल इकोनॉमी कर दी, कहा अब बीच के लोग खत्म हो गए। लगभग उसी तरह की चीज़ माँ एक जगह कहती है कि डायरेक्ट मैटर के ऊपर वर्किंग, माइंड और वाइटल को उन्होंने भेज दिया था जब मैटर के ऊपर काम कर रही थी। ये बीच के जो लोग हैं ना, माइंड डाउट करेगा, वाइटल रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, जब तक फिजिकल तक आएगा तो उसके पास ट्रिकल होकर के कुछ आता है। तो ये सारी समस्या उनको बताई जा रही हैं। और आई थिंक हमने यहाँ तक पढ़ा था पेज 690 पे,
91.
91 पे आ गए थे। जस्ट क्विक चेक कर लो।
Leave to its imperfect light the earthly rays, all may be done by the long
हाँ, यस। तो अंत में यही कहते हैं Savitri को कि मनुष्य अभी ओमनीसिएंट की आँखों से देखने के लिए तैयार नहीं है, ओमनीपोटेंट की फोर्स को अपने अंदर वहन करने के लिए तैयार नहीं है। माता जी कहती हैं, कहती हैं थोड़ी सी तो खुशी होती है, तुम लोग इतना, अ, जंप करने लगते हो, डांस करने लगते हो, तो वो जो फोर्स अगर टच करेगी तो कहाँ से बेयर करोगे। तो ये प्रॉब्लम इतनी सिंपल नहीं है कि सुपर माइंड आ गया आप सब लोग सुपरमेंटल बीइंग बन जाएँगे। ये एक नेविटी है, इस तरह से की सोच जो है वो एक चाइल्डिशनेस है। देर इज ए प्रोसेस, संसार में हर चीज और इवोल्यूशन की प्रोसेस है। तो ये सारी चीज वो समझाते हैं और अंत में कहते हैं O too compassionate and eager dawn. ये है माँ Sri Aurobindo की करुणा। वो करुणा नहीं होती है कि हमने अस्पताल खोल दिए फ्री, वो करुणा नहीं है। वो तो देखा जाए तो बड़ा, अ, अजीब चीज़ है कि आप और मरीज लाओगे, मरीज बढ़ते जाएँगे, जितने अस्पताल खुलेंगे उतने मरीज बढ़ेंगे। तो आप लोगों की इम्यून सिस्टम को और वीक कर रहे हो। अस्पताल खुल गए, फ्री दवाई दे दी। माँ Sri Aurobindo कहते नहीं, मैं पैच वर्क नहीं करने आया हूँ, not no more the, uh, old wine in a new bottle. ये तो वाइन ही नहीं है, एकदम रेडिकल समाधान चाहिए, चाहे उसमें कुछ लोग ही जुड़े, लेकिन अगर रेडिकल समाधान एक बार मिल गया, ब्रेक थ्रू मिल गया, तो फिर बाकी सबके लिए आसान होगा। O too compassionate and eager dawn, अभी तो मध्यरात्रि है, आप कैसे होगा ही संसार में देखिए मध्यरात्रि के समय, too compassionate and eager dawn, leave to the circling aeons tardy pace. माता जी एक जगह कहती है, कहती कि किसी ने पूछा माँ आप फ्रांस में क्यों पैदा हुई, तो कई चीज़ें वो बताती हैं कि उस समय फ्रांस का जो हायर माइंड था तैयार था रिसीव करने के लिए। अगर आप देखो जो फ्रेंच मूवीज देखो, you will understand what it means. कितनी सटलिटी है, शेड्स ऑफ इमोशंस है, जो मतलब आश्चर्य होता है। आपने, हमने कह दिया ना जैसे प्रेम, अब प्रेम के कितने शेड्स हैं आपको फ्रेंच मूवी में दिखाई देंगे। मैं कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ ना, <laughs> लेकिन वो हायर इंटेलेक्ट फ्रांस का रिनाइसा जो हुआ था, यूनिटी, फ्रीडम, फ्रेटर्निटी, जो ये सारी जो पुकार उठी थी फ्रांस की धरती से, तो फ्रांस का हायर माइंड तैयार था। फिर उन्होंने कहा दूसरी समस्या एक और थी, यदि मैं भारत में आती तो बहुत कुछ तोड़ देती। माँ की वाणी है। कहती क्यों? कहती कि वो फिर मेरे अंदर वो काली का भाव जागृत हो जाता। अब नारियों की जो थी, मतलब उस समय का भारत एक अलग भारत है, सौ वर्ष पूर्व का भारत एक बिल्कुल भिन्न भारत था, तो हम उसको कंपेयर नहीं कर सकते एंशिएंट टाइम से जब केकई रथ को ले जा रही हैं सारथी बन के और स्वयंवर हो रहा है Savitri का और नल दमयंती का और द्रौपदी का, और ये सब हम लोग पढ़ते हैं।
लेकिन अपनी बच्ची को वो हम पत्री लेकर के ही विवाह, विवाह करते। तो आज का भारत उसके कारण थे मुस्लिम इन्वेजन, क्रिश्चियन इन्वेजन, ये सब कंटेक्स्ट है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन एक, एक उस अवस्था में था जहाँ पर अगर जगन माता आती और चारों तरफ तो रणचंडी का रूप ले लेती, तो उससे तो विनाश हो सकता था। तो वो कहती है leave to the circling aeon steady pace and to the working of the inconscient will. ये जो अचित अंधकार है उसमें भी विल तो मेरी है छिपी हुई, सोया तो मैं ही हूँ, धीरे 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 जाग रहा हूँ, समय दो। अब ये पूरी जो रूपांतरण की प्रॉब्लम है यही है, रूपांतरण निश्चित है उस दिन से जिस दिन एको हम बहुश्याम डिक्लेयर हो गया। तो प्रोजेक्ट तो यही है ना, एको हम बहुश्याम, the one becomes the many, many divine, if you want to put it like this. আমার একে কৃষ্ণা মন ভরে না, আমি অনেক अनंत कृष्णा देखे चाहिए। तो ये मतलब ओरिजिनल प्रोजेक्ट वही है, लेकिन उसके लिए बिलियंस ऑफ ईयर्स नेचर को ये प्रोजेक्ट दिया गया। नेचर कहती ठीक है मुझे कोई जल्दी नहीं, खेल रही हूँ मैं खिलौनों से। अब मनुष्य खेलते खेलते उसने मनुष्य को तैयार कर लिया। मनुष्य के अंदर ये चाह नेचर नहीं भर दी कि हम खेल को थोड़ा मज़ेदार करते हैं, तो मुझे मास्टर कर। तो मनुष्य कहता है अच्छी बात है, तो बाहरी प्रकृति को मास्टर करता है। तो प्रकृति का खेल क्या, आप जितना मास्टर करते हो उतना दास बन जाते हो। Air condition, you become its slave. ये सब Sri Aurobindo सीक्रेट नॉलेज में बताते हैं। प्रकृति फिर उस मनुष्य को आंतरिक प्रभुत्व की ओर मोड़ती है। आंतरिक प्रभुत्व इतना आसान नहीं है, लेकिन जब वो फाइनली वो प्रभुत्व आप प्राप्त करते हैं, then she becomes her slave, his slave. सब अपने सीक्रेट्स दे देती है। ये पूरा खेल है, लंबा प्रोजेक्ट है। इक्का दुक्का कोई प्रभुत्व रियल सेल्फ मास्टरी करके चला जाता है। तो अब प्रकृति तो मिलियन ईयर से यही प्रोजेक्ट पर सिग्नेचर है। तो अब माँ कहती है नहीं, you have to change now. तो प्रकृति कहती नहीं, मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है, मुझे तो अच्छा लगता है, टॉय खेला तोड़ दिया, ये मेरे <laughs> अधिकार में है। आप एक नई चीज ला रहे हो तो मेरे ही राज्य ध्वंस हो जाएगा। देवता कहते हैं हमारा क्या होगा, हमें कोई पूछेगा नहीं क्योंकि अपने अंदर ही लोग सुप्रीम को पालेंगे। तो ये सब लोग आके, आप ऐसे समझिए कि माता जी की ये स्टोरी के फॉर्म में कि ये कैसे संभव है। अब माता जी तो आई हैं एक न्यू क्रिएशन का सैंक्शन लेने के लिए। तो वहाँ वो कहते हैं कि बहुत जल्दबाजी है, अभी थोड़ा मनुष्य को सांस लेने दो। Leave to its imperfect light the earthly race, all shall be done by the long act of time. क्या है मिलियन ईयर्स और। अब देखिए डिफरेंस है। सुप्रीम ये नहीं समझ, समझ रहे हैं, is a way of saying. Supreme की कॉन्शियसनेस में ग्रीफ पेन नहीं है।
तो धरती के मनुष्य, जैसे आप आपने खिलौना खेला, बच्चे खेलते खेलते तोड़ देते हैं, बच्चों को ही नहीं समझ आता कि इसमें एक चेतना है, उनके हिसाब से इट इज अ टॉय। अब प्रकृति के मूवमेंट भी ऐसे हैं, हम धरती पर पांव रख के चलते हैं, कितनी चींटियां मर जाती हैं। लेकिन जो डिवाइन मदर, जब भगवान मनुष्य बनते हैं, तब वो मनुष्य की वेदना, पीड़ा, मिलियन ईयर्स तो ठीक है, लेकिन million years dance of death, destruction, disease, और क्या पता, Sri Aurobindo एक पोयम में लिखते हैं, man blew out the universe, he played with atoms, scientist की बात करें, he played with atoms and blew out the universe before God had time to shout. <laughs> कहते हैं मिलियन, तो प्रकृति का उत्तर रहेगा होने दो दो चार प्रलय, और कितनी तो देख ली आइस एजेस, आप पढ़ो, दो आइस एजेस, दो डिस्ट्रक्शन तो रिकॉर्डेड है। एक डिस्ट्रक्शन डेढ़ लाख साल पहले हुआ था, तब धरती के ऊपर केवल हजार मनुष्य रह गए थे, और दूसरा सत्तर हजार साल पहले वो एक ज्वालामुखी फटा था इंडोनेशिया में, तब हजार से पाँच हजार मनुष्य रह गए थे, क्योंकि इतना आच्छादित हो गया था, सूर्य ढक गया था कई हफ्तों तक, तो पीपल डाइड। तो अब प्रकृति कहती क्या है, मरना तो ये तो सत्य नहीं है, फॉर्म्स टूटते हैं, सोल तो इमॉर्टल है, प्रकृति भी जानती है, तो उसको कोई समस्या नहीं होती है। <laughs> मनुष्य कहता है ये आप क्या बात कर रहे हो, हमारी दृष्टि से भी देखो। तो प्रकृति कहती है तुम सोचते हो कि कीड़े मकोड़े तुम्हारे नीचे में नहीं, वो तो हम कैसे, तो प्रकृति कहती है हम भी, हमारा भी मूवमेंट इतना विशाल है, तो अब कौन इंटरसीड करेगा हमारे बिहाफ पर? जगन माता कहती है नहीं, मिलियंस ऑफ ईयर्स नहीं, नहीं तो super mind is inevitable in the logic of things. ये तो अवश्यम भावी है। भगवान सृष्टि के अंदर गए तो सृष्टि अंत में भगवान ही बनाएगी मैटर के आधार पर, लेकिन जो टाइम पीरियड है, तो इसीलिए वो कह रहे हैं all shall be done by the long act of time, although the race is bound by its own kind. Her species आप देखेंगे अपने स्पेसीज की लॉ से बंधी हुई है, मैजिक सर्किल है, बहुत विचित्र मैजिक सर्किल है। सिंह है, सिंहत्व से बंधा हुआ है। अब सिंहत्व से वो ऐसा बंधा है कि वो कुछ ऐसी जीवों पर वो नहीं अटैक करेगा, उसके अंदर में ये प्रोग्रामिंग है। मनुष्य पर भी वो दूर से, मनुष्य की आंखों में कुछ है, वो देखता है, वो दूर से रहता है। अगर आप उसके टेरिटरी में जाएंगे जहां उसको स्मेल आने लगे आपकी, देन ही विल अटैक. या बहुत भूखा है, अदरवाइज वो नहीं अटैक करेगा, है बहुत बलवान। मनुष्य के अंदर ये मैजिक सर्किल टूटने लगता है, इसीलिए man is a transitional being. उसको पता ही नहीं है कि मेरा मैजिक सर्किल कहाँ है, वो तोड़ने के लिए ही पैदा हुआ है। मनुष्यों की ये परंपरा है, हर जनरेशन में रही है कि आपने माता पिता लाइन खींचते हैं रेखा और बच्चे क्रॉस करते हैं। हाँ, वो अपने समय में अपनी लाइन क्रॉस करते हैं, बच्चे आगे की लाइन क्रॉस करते हैं। The soul in man is greater than his fate. कहते हैं कि ठीक है, मनुष्य बंधा है अपनी सीमाओं में प्रकृति की, लेकिन उसके अंदर एक चीज मैंने डाली हुई है, सोल, वो अल्टीमेटली इन सब के ऊपर चली जाएगी। सोल is such powerful, मतलब लोग देवी देवता पूजा करते हैं, कोई समस्या नहीं है, अगर वो केवल अपनी सोल को पाने के लिए वो चेष्टा लगा दे। माता जी जब अनुसुईया की स्टोरी देखती हैं, कहती हैं, वो तो बना देती है ना, ब्रह्मा विष्णु महेश को बच्चे बना देती हैं और पाँव पे जंघा पे रख के कहती हैं आओ दूध पान और तुम्हें खाना खिला के सो जाओ। और तीनों देवियां आती हैं, कहती हैं कि ये कहाँ है हमारे हस्बैंड्स? कहती हैं पता नहीं, अंदर में सो रहे हैं, आधार कार्ड मैच करा के ले जाइए। अब उनकी शक्लें ही बदल गई हैं, कहाँ से मैच होगा? तब वो स्टोरी माँ बहुत हंसती, कहती सच बात है, मनुष्य ही केवल ऐसा प्यार कर सकता है और उसके ही अंदर प्रेम की इतनी प्रबल शक्ति हो सकती है। क्यों माँ? क्योंकि मनुष्य के अंदर चैत्य है जो सुप्रीम का अंश है, किसी के अंदर नहीं है। देवी देवता भी जब इवॉल्व करना चाहते हैं तो मन-, मानव रूप धारण करते हैं। ये सब हमारे मिथोलॉजीज में है। तो the soul in man is greater than his fate, ये हम सुनते हैं, Sri Aurobindo हमको इसको एम्फेसाइज करके स्मरण कराते हैं कि बाकी सब आपने जीवन भर कर लिया, कितने मंदिर गए, वहां आपने जितनी आरती करनी थी कर ली, जब तक ये अंदर के सोल को नहीं पहचाना, देखा, आत्मसात नहीं हुए, सब आधा अधूरा काम है, कोई ये कोई परमानेंट अकाउंट में नहीं है। ये पहला परमानेंट अकाउंट है, the divinity within us. तो अब कोई कहता है कि अगर हम एक जन्म में नहीं पाए, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये एक क्रेडिट है जो आपका जाता है, बाकी ये सब आता जाता, आया राम गया राम। Above the wash and surge of time and space, disengaging from the cosmic commonality by which all life is kin in grief and joy, delivered from the universal law, the sun-like, single and transcendent spirit can blaze its way through the mind's barrier wall and burn alone in the eternal sky, inhabitant of a wide and endless calm. फिर वो दूसरी संभावना बता रहे हैं, कहते हैं soul in man will struggle through it. दूसरा ये जो लाइन है ना, ये this is the a very powerful and much more beautiful way of expressing जो कठोपनिषद में, कठोपनिषद में क्या है, सूर्यो यथा सर्वलोकस्य चक्षु न लिप्यते चाक्षुषे बाह्य दोषा एको वशी सर्वभूतांतरात्मा न लिप्यते लोक दुखेन बाह्य। यह है। अब Sri Aurobindo इसका now see the What heightened mantric, uh, expression comes here. यहाँ वो क्या कह रहे हैं? Above the wash and surge of time and space, disengaging from the cosmic commonality by which all life is skin in grief and joy. नालिप्यते लोक दुखेन बाह्य, उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। यहाँ पर कॉमनैलिटी है सुख दुख का, बंधे हुए हैं लोग, लेकिन इसे डिसएंगेज करके सूर्यो यथा सर्वलोकस्य चक्षु, this sun like single and transcendent spirit, सूर्य और आत्मा दोनों एक साथ उन्होंने, can blaze its way through the mind's barrier wall and burn alone in the eternal sky, inhabitant of a wide and endless calm. मतलब अद्भुत है, उस सत्य को किस लेवल पर ले जाते हैं Sri Aurobindo. कंप्लीटनेस, मंत्रिक पावर, और अगर इसके गूढ़ उसमें जाएं तो लगता है कि हम लोग कहते हैं कि ये, ये बहुत सुंदर है उस समय जिन ऋषियों ने देखा, लेकिन जिस लेवल पर ले गए हैं Sri Aurobindo इसी के एक सत्य को, जैसे वो है याज्ञवल्क्य का, वो कहते हैं कि, अम, हिरण्मयेन पात्रेण सत्य से आपहितम मुखम तत्वम पूषण पावरणु सत्य धर्माय दृष्टये। अब इसमें कई जगह पर इसका एक्सप्रेशन आता है। एक जगह तो बहुत पावरफुल है जहां पर वो कहते हैं कि, अम, डिवाइन मदर को इन्वोक करते हैं कि आप धरती पर आइए, कैसे वो आप हटा दीजिए उस पट को जिसके का O truth defended in thy secret sun, mystery and muse, mysterious हो, truth defended in, in thy secret sun, linger not long with one single bar of time, with thy hand pressed on one single bar of time. तो how he lifts everything. O flame withdraw into thy luminous self. तो ये उपनिषदों में है, कठोपनिषद में यही चीज अंत में कही जाती है कि withdraw into thy luminous self, स्तेषाम शांतिम शाश्वती नेतरेशाम, withdraw into thy luminous self, or else return to thy original might on a seer summit above thought and world, partner of my unhoured eternity. Be one with the infinity of my power, for thou art the world mother and the bride. तो ये सुप्रीम कंज्यूमेशन का है ना, सोल्स चॉइस। तो कहते हैं दो चॉइस तो हैं विकल्प। One is that you can go and merge into that infinity, forget everything, और एल्स आप डिवाइन मदर ही हो, इटर्नल की ब्राइड हो, आप वापस जाके उनके साथ एक हो जाओ, आत्मसात हो जाओ। ये संभावना तो है। अवतार जाते नहीं है लेकिन वो धरती के ऊपर रहते हैं क्योंकि जिस काम के लिए आए। पर ये संभावना है कि आप जाके श्री कृष्ण, संभावना है ना कि वो जाके अपने सच्चिदानंद घन घनश्याम में विलीन हो जाएं, पर that is the possibility.
Out of the fruitless yearning of earth's life, out of her feeble unconvincing dream, out of her feeble unconvincing dream, recovering wings that cross infinity. वे पंख जो आप छोड़ के आई थी, फिनिक्स बर्ड का वो वर्णन है, आग्नेय पंख जला के आप नीचे आई थी, pick it up and go into eternity. मनुष्य को देखो, ये लाइफ जो यहाँ पर है, वैनिटी, इल्यूजन, तो जिन्होंने एक एक्सपीरियंस किया था वो इस तरह से देखते थे इस जीवन को। Pass back into the power from which thou cam'st. It is equally true for all of us. Pass back into the power from which thou cam'st. ये एक ऑप्शन सोल के पास है। To that thou canst uplift thy formless flight, thy heart can rise from its unsatisfied beats and feel the immortal and spiritual joy of a soul that never lost felicity. तो ये एक पूरे इस पर अगेन मैं फिलॉसफी में नहीं जाना चाह रहा हूँ, लेकिन ऐसी, अ, विशिष्ट अद्वैत या आज ही किसी ने प्रश्न किया था अजाति वेद, अ, वाद, तो उसमें है कि unborn self can never be born, और अगर ये एक भाव है तो एक इल्यूजन है, आप उसमें जाके मर्ज हो सकते हो। तो ये सारे ऑप्शन जो पहले के हैं, पहले वो यही बताएंगे कि ट्रेडिशन में ये सब अब तक हो चुका है, तुम भी जा सकती हो Savitri, you can choose that. Lift up the fallen heart of love which flutters, cast down desire's abyss into the gulfs. तुम पीड़ित हो रही है मनुष्य की पीड़ा से, बिलियन बिलियन ईयर्स के बाद पहुंच जाएंगे। अब प्रेम को अपने अंदर संवरण कर दो, लिफ्ट अप, जो फ्लटर कर रहा है धरती के ऊपर मनुष्यों के बीच, ऐसे पीड़ित हो रहा है जैसे साधारण मनुष्य। वही स्टोरी है ना राम जी, अरे मैं जाके क्या बताऊंगा कि मेरे भाई को, लक्ष्मण को शक्ति लग जाती ना, तो कहते क्या बताऊंगा मैं, अपनी माँ की चिंता नहीं है, उनको चिंता है कि सुमित्रा माँ को मैं क्या बताऊंगा कि इसकी मैं रक्षा नहीं कर पाया। अब आप सोचिए, अगर कोई ट्रेडिशनलिस्ट है, ए, भगवान है, इसमें क्या भगवान है, नागपाश में बन जाते ना, गरुड़ भी आगे यही कहते हैं, कहते ये तुम लोग, अ, नागपाश में काट डालते हैं, हनुमान जी खींच के लाते हैं उनको। तो जैसी राम जी और लक्ष्मण जी के नागपाश ढीले होते हैं तो सब बंदर चिल्लाते हैं जय श्री राम। तो गरुड़ जाते जाते रुक जाते हैं, कहते हैं जय श्री राम, कहते हैं हाँ जय श्री राम, कहते हैं बंधन काटे हमने, आप बुला के लाए थे हमको, ये साधारण मॉर्टल्स को आप जय श्री राम जो एक साधारण नागपाश में आ गए। तो बंदर कहते आप चाहिए आपका काम हो गया, आप ज़्यादा नहीं तो बंदरों को गुस्सा आ गया तो आप वापस जाने के लायक नहीं रहोगे। अब बड़े गुस्से में जाते हैं और वो रास्ते में नारद जी मिलते हैं उनको। हनुमान जी भी कहते हैं, हनुमान जी की बात सुनते हैं कि आप इट्स डन, आप चाहिए, आप मेहनताना ले। तो रास्ते में नारद जी से कहते हैं धरती के वासी कितने मूर्ख हैं, साधारण मनुष्य को दो आंख एक नाक वाले मनुष्य को कह रहे हैं जय ये भगवान है सच्चिदानंद। तो नारद कहते हैं गरुड़ से क्या पिया है तुमने, <laughs> धरती से जो तुम्हें एक सीधा सा सच नहीं दिखाई दे रहा है। तो कहते हैं हाँ, वो जाते हैं फिर <laughs> ब्रह्मा जी विष्णु भगवान, विष्णु भगवान कहते हैं, विष्णु भगवान नहीं शिव जी के पास। शिव जी कहते हैं कि मैंने सोचा था कि मैं ही रहता हूँ उस <laughs> नशे में सुप्रीम के, लेकिन तुम तो, तुम्हें जो नशा है इसको कोई नहीं नीचे कर सकता है सिवाय तुम्हारे मालिक के। तो मालिक को विष्णु भगवान से जाते पूछने के लिए कि ये कौन है धरती पर जिनको लोग भगवान भगवान कह रहे हैं। वो जब जाते हैं देखते हैं कि सीट से विष्णु भगवान है ही नहीं, then ही, क्योंकि वो तो बाहर द्वारपाल है, उनको पता नहीं है क्या हो गया है। देन ही रियलाइजेस कि धरती की जो लीला होती है वो क्या होती है। तो it was very easy, Ram ji Sita ji के लिए क्या मुश्किल था कि भाई easily they could have said हो गया बहुत, अब कौन असुर वगैरह के बीच में जाए, साधारण मनुष्य तो ऐसे ही सोचता है ना, और वो तो सर्वशक्तिमान है, आसानी से जा सकते थे, लेकिन नहीं, ये होती है अवतार की महिमा। और इसलिए जो अवतार के प्रति जो महसूस करता है मनुष्य, एटलीस्ट मेरा ये मानना है, सुप्रीम है, सुप्रीम है, लेकिन अवतार तो सुप्रीम से बढ़कर है <laughs> क्योंकि वो हमारे जैसे बनते हैं, हमारी पीड़ा समझते हैं। और इसलिए आप देखिए एक तरफ चलता रहता है पैरेलल योग उपनिषदों में, वेदों में, फाइंडिंग द सुप्रीम, लेकिन आज तक जय घोष कृष्ण और राम के होते हैं, अवतार अवतार होते हैं, उनके अनपैरेलल्ड होते हैं। मतलब वो भगवान जब मनुष्य बनते हैं और मनुष्य की तरह चलते हैं, मनुष्य की पीड़ा को अपने अंदर आत्मसात करते हैं, वो विषपान यहाँ करते हैं, ना कि केवल एक सूक्ष्म शरीर में। जब सीता माता सुनती हैं लोगों के ताने, क्या उन पर बीती होगी, तो वो एक अलग लीला है जिसके प्रति हम जितना कृतज्ञ रहें उतना कम है। Forever rescued out of nature shapes, discover what the aimless cycles want, there intertwined with all thy life has meant, here vainly sought in a terrestrial form. सब है जो तुम, यही ना सत्यवान के साथ आनंद में, वहाँ सब है, सुविधा है। यहाँ तो असुविधा ही असुविधा है, बीच बीच में आता रहता है, असुविधा के लिए खेद है, वहाँ पर कंप्लीट परफेक्शन है। Break into eternity thy mortal mould, melt lightning into thy invisible flame.
तो जब भी आप सुनो ना ऐसी कहानी, ये तो मेरी अपनी एक मानसिकता है, लेकिन लो, लोग अरे वो मतलब ऐसी समाधिस्थ हो गए, चले गए, तो इसमें क्या मतलब, जहाँ से आए थे चले गए आप, यहाँ क्या किया आपने? ये संसार तो वैसे ही रहा, समाधिस्थ हो गए चले गए, मतलब so what's the big deal. तो यहाँ रह करके दिस इज, यहाँ क्रिएट करना उस स्वर्ग को, उस आनंद को, ये चैलेंज है मनुष्य के लिए। Clasp ocean deep into thyself thy wave. अब यहाँ पर विशिष्ट अद्वैत है, जो लोग फिलोसफिकली इंक्लाइंड है, उसमें ये कि जो सोल है वो एक प्रतीति, एक वेव की तरह है। ट्रुथ तो ओशियन का ही है, पर एक प्रतीति है। तो वो कहते हैं वेव के रूप में तुम्हारी सोल इमर्ज हुई, वापस चली जाओ। This is whole Vishisht Advaita summarised in one line. Clasp ocean deep into thyself thy wave, happy forever in thy embosoming surge, grow one with the still passion of the depths. Then shalt thou know the lover and the loved, leaving the limits dividing him and thee. Mortal उसकी छोड़ दो। माता जी एक जगह कहती है, कहती है पीपल डोंट अंडरस्टैंड, मुझे और Sri Aurobindo को इमॉर्टेलिटी हम बहुत पहले वी हैड एक्सपीरियंस्ड इट, और हमें मर्ज होना इतना सरल था जैसे आप किसी भी चीज में कहते it was so easy, any time we could merge into each other in our immortal self. ये नहीं कि कोई वो विवश थे। माता जी एक बार एक जगह लिखती है ना, जब किसी ने कहा कि Sri Aurobindo लेफ्ट his body, कहते हैं Sri Aurobindo was not compelled to do so, but he chose to do so for reason so sublime that the human consciousness can not understand. वो तो जज करती है भगवान को, तो वो यहाँ grow one with the still passion of the depths, leaving the limits dividing him and thee. Limits क्या हैं? ये मन प्राण शरीर की लिमिट्स हैं, इनको छोड़ के तुम स्पिरिट के रेल में आ जाओ। Lose thyself into infinite Satyavan. O miracle, O receive him into boundless Savitri. Lose thyself into infinite Satyavan. O miracle, where thou beganst there cease. ये उनको चॉइस दी गई है Savitri को। Now starts the powerful answer. और यहाँ पर हम देखें कि Sri Aurobindo माता जी की करुणा और प्रेम क्या है। But Savitri answer to the radiant God, In vain thou temptest with solitary bliss. मैं आनंद में चली जाऊंगी, वो भी आनंदित हो जाएंगे, हम वहां बैठ के भजन गाएंगे, शिवो हम शिवो हम सच्चिदानंद। <laughs> यहाँ इसका क्या है, मनुष्य को हम बता देंगे कि ऐसे रास्ते पे तुम भी आ जाओ। तो in vain thou temptest with solitary bliss two spirits saved out of a suffering world. Saved out क्यों बोल रही हूँ उस सत्यवान को भी, because death के चंगुल से वो बाहर आ गया है। लेकिन समस्या केवल डेथ के चंगुल से बाहर आने की नहीं है, will he come down here? और यहाँ पर वो रूपांतरण के लिए सहायता, ये पूरा मुद्दा, मुद्दे की बात ये है। My soul and his indissolubly linked in the one task for which our lives were born. जन्म जन्म माता जी Sri Aurobindo की अगर आप जीवन पढ़ो, I was reading Marie Antoinette, संसार में कोई सबसे पीड़ा, सबसे अधिक कोई पीड़ा का जो, अम, दृश्य है तो मेरी एंटोनेट का है। She was one of mother's previous incarnations, मतलब विभूति। और वो इतना घृणित दृश्य है कि I can't even speak about it because I know it was The Mother. But just to tell briefly कि सब लोगों का परिवार में हस्बैंड इत्यादि सबको खून उससे मार दिया गया। ये स्टोरी बड़ी टचिंग है, लेकिन मतलब बर्बरता से नृशंस रूप में मारा गया। और फिर मेरी एंटोनेट को पब्लिकली सब वस्त्र उतार के, उतार के तुम वस्त्र पहनो जिसमें तुमको गिलोटिन देना है, मतलब she, she will be guillotined. और इस तरह से विपलैश से उनको ले जाते हैं। This is more than what, और इसमें एक जो क्राइस्ट कहते हैं ना फॉरगिव देम, ये उसके आगे की चीज है। तो जब वो ले जाते हैं गिलोटिन पर, तो गलती से उनका पाँव एक्सिक्यूशनर के ऊपर पड़ जाता है। जो गिलोटिन देने वाला है ना, उसके पाँव पे उनका पाँव पड़ जाता है। अब देखिए नोबिलिटी की पराकाष्ठा है इसमें। तो वो कहती हैं, I am sorry, I didn't realise, by mistake I stepped on your feet. आप कल्पना कर सकते हैं उस समय, उस अवस्था में आई एम सॉरी, कोई भय से नहीं, वो तो पता है गिलोटिन मिल रही है, एक्सिक्यूशनर उसका तो कोई वो नहीं। I am sorry, by mistake I have stepped on your feet. ये संसार की सबसे द्रवित करने वाली घटना है, माता जी के पूर्व लाइफ की है। इसके अलावा भी एक वो डॉजेस में जहाँ पे उसकी बात करती हैं कि she loved someone and उसको फेंक दिया जाता है किनाल में। दॉनतोन Sri Aurobindo की प्रीवियस लाइफ जहाँ वो 32 इयर्स की एज में गिलेटिन, आप मतलब ऐसे थोड़ी पक करके, ये केवल हिमालय पे बैठ के तपस्या नहीं है, रियल लाइफ में फेस करके बैटल ऑफ लाइफ।
A soul made ready through a thousand years is the living mould of a supreme descent. तो ये सारी उनकी कथा कहानी। तो वो कहती है नहीं, हमने तो युगे युगे जन्म जन्म हमने साथ रहकर इस महत् कार्य के लिए प्रयास किया है। वो क्या काम है? In the one task my soul and his indissolubly linked, in the one task for which our lives were born, to raise the world to God in deathless light, to bring God down to the world on earth we came, to change the earthly life to life divine. इन तीन पंक्तियों में करुणा रस है, प्रेम रस है, वीर रस है, सब कुछ है। अद्भुत है ये कि ये अवसर मिल रहा है, कम इनटू महानिर्वाण। और कौन सा महानिर्वाण? वेयर you can be आनंदित विद हिम, <laughs> मतलब this is the best deal. वो कह रही नहीं, हम दोनों ने तो ये बीड़ा उठाया है, हम अपनी सोल के ट्रुथ को कैसे त्याग दें जिसके लिए हम जन्म जन्म आते रहे हैं। I read again, मेरी फेवरेट लाइन है ये। To raise the world to God in deathless light, to bring God down to the world on earth we came, to change the earthly life to life divine. और इसके आगे अब करुणा। और लोग हैं जब पूछते हैं Sri Aurobindo माता जी, I mean they have no clue about anything. इधर उधर से दो चार फिलॉसफी कहीं पढ़ ली, चार शब्द बोल लिए, दो श्लोक यहाँ गीता पढ़ ली, they start speaking about Mother and Sri Aurobindo. समझ नहीं आता है कि इनको <laughs> इनकी मूर्ता पर हंसा जाए या इनको समझाया जाए। No clue. Look at what Mother is saying at that level. I keep my will to save the world and man. अब साथ में ऐड कर दें, despite man not wanting to change, despite man doubting. आप अभी भी जाके बोलिए, कोई और स्वामी जी, जोगड़ा जोगी, आप कहीं ले जाइए, लोग बड़े खुशी खुशी चले जाएंगे। आप बताइए, आपको पता है माँ Sri Aurobindo ने, अरे पता नहीं ये वो दस चीजें, even without knowing and understanding resistance in the earth. तो ये this is the difference. Even the charm of thy alluring voice, O blissful Godhead, cannot seize and snare. मतलब ये तो अल्टीमेट भगवान की माया, ये कोई साधारण नहीं, वैष्णवी माया की पराकाष्ठा है। वो कहती है कि I do not accept it, I sacrifice not earth to happier worlds.
Because there dwell the Eternal's vast idea and his dynamic will in men and things, so only could the enormous scene begin. भगवान का संकल्प था, तभी तो ये सीन स्टेज सब प्रारंभ हुआ। एक को हम भविष्य वहाँ से प्रारंभ हुआ, तो उसको हम कैसे भूल जाएँ? वेंस केम, अब ये लाइंस मतलब आप जीवन हम देखते हैं ना, प्रश्न करते हैं, तो Sri Aurobindo उन प्रश्नों को जो हम लोग करने में डरते हैं भगवान से, वो स्वयं कर रहे हैं और कितने परफेक्शन से कर रहे हैं। Whence came this profitless wilderness of stars, this mighty barren wheeling of the suns, who made the soul of futile life in time? आप कहते हो माया माया निकल आओ, किसने सोल को इस, uh, फ्यूटाइल वर्क में डाला? कौन है वो? मतलब it's almost like I want to meet, who is he who has put the soul एक स्नेयर। अब वो कहते हैं स्नेयर छोड़ के तुम आ जाओ, पहले अटैचमेंट उसके बाद डिटैचमेंट एंड गो इनटू। किसने हमें भ्रमित किया? यदि ये भ्रम है तो कौन है जिसने इस सोल को भ्रमित किया? यदि ये भ्रम है। Planted a purpose and a hope in the heart. केवल यही नहीं कि यहाँ आ गए, आशा का दीप भी जला दिया, एक पर्पस भी कहीं डाल दिया। Set nature to a huge and meaningless task. यहाँ मीनिंगलेस इन द सेंस जो लोग कहते हैं कि ये तो कोई पर्पस नहीं है। और planned her million aeoned efforts waste. कौन है जिसने इतनी बड़ी बर्बादी इस सृष्टि में, मिलियन एओन मतलब कितनी प्रलय हो गई, छह प्रलय हो गई हैं। किसने ये प्रारंभ किया ये खेल? मैं उससे मिलना चाहती हूँ। अब वो कह रहे हैं कि इसको छोड़ के आ जाओ महानिर्वाण में, तो वो सुप्रीम तो नहीं हो सकते जिन्होंने प्रारंभ किया था इस खेल को। Original will I want to meet. What force condemned to birth and death and tears. लोग कहते हैं ना कर्मों के कारण, ओरिजिनल क्या कर्म था सोल का? वो तो बेचारी आराम आ-, आनंद से सच्चिदानंद में थी। अब आपने ढकेल दिया, उसके बाद आप कह रहे हो पाप पुण्य शुरू होगी आपकी साइकिल। अज्ञान में जाने के बाद वो कई बार मैंने कोट की है उमर खय्याम की, O thou who with pitfall and with gin beset the road I was to travel in, wouldst thou with predestination around impute me for my fall to sin. ऐसी सड़क बिछाई जहाँ जाल बिछाए, कदम कदम पे गड्ढे डाल दिए, कोई देखने वाला नहीं, नहीं। उसके बाद आपने पापी तो गिर गया उसके अंदर।
Beset the road I was to travel in. वही आज माता जी की एफोरिज्म थी ना कि for the supreme there is no sin. एक प्रोग्रेस है कॉन्स्टेंटली, ये ह्यूमन कंसेप्शन है। तो कहते किसने ये What force condemned to birth and death and tears these conscious creatures crawling on the globe? If earth can look up to the light of heaven and hear an answer to her lonely cry, not vain their meeting, nor heaven's touch a snare. आप कह तो ये रहे हो, लेकिन सच तो ये है कि धरती पर लोग प्रार्थना करते हैं, उसका उत्तर भी मिलता है। यदि ये सारे ही वेन है तो आप क्यों उत्तर दे रहे हो? खत्म होने दो। एक और तो आप पीछे से आकर के उसको सपोर्ट भी करते हो, इसकी क्या जरूरत है? Let the game be over. जो वैनिटी है जितनी जल्दी खत्म हो जाए। कायदे से जो लोग बड़े मोक्षवादी मोक्षवादी, तो मैं उनसे कहता हूं आप वेट क्यों कर रहे हो? ये पकड़ो गमछा, <laughs> लोटा, लोटिया और स्टाफ, निकल जाओ। Don't keep speaking about moksha from all the blare and blazing radios. उसके बाद में मेरा भोजन क्या है? He said that I am egoless free, then sore because his dinner was not ready. तो ये सब क्या है? फिर मोक्ष अगर मतलब सिंसेरिटी होनी चाहिए। Hypocrisy is the worst kind of, मतलब अगर आप सच में मानते हो कि संसार में मोक्ष ही परम सत्य है, तो फिर आप पैसे क्यों कमा रहे हो, जमा क्यों कर रहे हो? किसने ये कर्मों के उसमें बंधन में क्यों बंध रहे हो? Then be like Buddha और Mahavir, pick up the staff and walk into the forest, shed everything. मतलब ये, उसमें एक फिर भी एक, एक कम से कम सिंसेरिटी तो है कि आप जो कह रहे हो वैसे अनुरूप कार्य कर रहे हो। हम लोग के लिए लागू नहीं होता, हम तो कृष्ण जी की लीला में, अ, <laughs> लोक संग्रहार्थ को मानते हैं, chariot at the swift. But if you really believe कि साल्वेशन अल्टीमेट है, तो then do that, follow that. तो यहां पर वो कह रहे हैं, if earth can look up to the light of heaven, if thou, भगवान आप सत्य हो, and I the soul is true, the world is true. ये Sri Aurobindo का, Sri Aurobindo उपनिषद में, जगत सत्यम न मिथ्या, ब्रह्म सत्यम न मिथ्या। जो उससे निकला है उसको आप मिथ्या कैसे, यानी अगर वो, अगर मैंने एक पेंटिंग बनाई और कहा ये मिथ्या है, तो फिर मैं ही मिथ्या हूं, नहीं तो मेरे अंदर से ये कैसे निकला। हाँ, मैं ये कह सकता हूं कि ये टेम्पररी है, परफेक्ट नहीं है, इसको मैं मिटा के और बनाऊंगा और बनाऊंगा। पर यदि मैं कह रहा हूं कि ये मिथ्या है, तो वो मिथ्या कहां से निकला? मेरे ही अंदर से निकला। तो if thou and I are true, The world is true, although thou hide thyself behind thy works. कहाँ छुपे हो घनश्याम? These are his veils and his works and his shadows. But who is he then? By what name is he known? Is he Brahma or Vishnu, man or a woman, twin or alone? कहते वो ये उनके काम है, ये सारी सृष्टि काम जैसे, इसलिए उपनिषदों में इसको वर्णन किया गया है। स्पाइडर जो बहुत अच्छा नहीं, I don't like this description, लेकिन अब है उपनिषदों में। <laughs> जैसे स्पाइडर अपने अंदर से, अब <laughs> I don't know maybe, लेकिन एक तरह से सटीक बैठता है। स्पाइडर अपने ही अंदर से जाल बुनता है, उसी का है, उसी के अंदर से निकला, उसके पीछे वो छिपा हुआ है। लेकिन ये एनालॉजी में प्रॉब्लम ये है कि इंसेक्ट फंस जाता है, फिर स्पाइडर निकल के बाहर आता है। पर इसका एनालॉजी का केवल इतना अर्थ है कि ये सृष्टि भगवान के अंदर से निकली है और इस, ये कर्म जो भगवान का है उसके पीछे भगवान छिपे हुए हैं, ये भाव है इसके अंदर। तो कह रही हैं, although thou hide thyself behind thy works, to be is not a senseless paradox. Why she is using the word paradox? To be, हम सब एक चाहे कितनी आधी अधूरी पहचान हो, है तो पहचान। अब आप कहते हो पहचान है भी और नहीं भी है, है ही नहीं कोई सोल, कोई भी चीज, आप मर्ज हो जाओ, तो ये पैराडॉक्स का क्या मतलब है? To be is not a senseless paradox, since God has made earth, earth must make in her God. क्या अद्भुत ये लॉजिक है। लोग कहते हैं ना लॉजिक कहाँ है, यहाँ है logic, supreme logic. What hides within her breast she must reveal. कहते हैं ना कण कण में भगवान है, फिर कहते हैं निर्वाण। अरे अगर कण कण में भगवान है तो भगवान प्रकट होने चाहिए ना। आप आधा अधूरा खेल देख के क्यों, सिनेमा आ रही है, इसमें सब कुछ ये हीरो भगवान है, विलेन असुर है। आपने इंटरवेल तक देखा जहां असुर ही जीत रहा है, आपने कहा ये तो बहुत बकवास पिक्चर है। अब भगवान क्या बोले, पिक्चर अभी बाकी है, मैं हूं इसमें, <laughs> अभी आना है मेरा रोल। कण कण में भगवान है लेकिन उसके बाद निर्वाण है, ये क्या मतलब हुआ? कण कण में यदि भगवान है तो वो तो निकलेंगे, प्रकट होंगे। This is the whole logic. और इवोल्यूशन की पूरी लॉजिक ही यही है। Evolution is manifestation. I claim thee for the world that thou hast made. <laughs> क्या पावर है इन लाइन से। आपकी दुनिया है, आप आइए हमारे साथ। पता है बड़ी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है। <laughs> एक व्यक्ति पहले ना माँ Sri Aurobindo के फोटोग्राफ्स ऐसे दिए नहीं जाते, दे तो उनको ढक के रखो, छिपा के रखो, क्योंकि वो एक जब तक सुपरमाइंड मैनिफेस्ट नहीं करता, आसुरी शक्तियों का भयंकर आक्रमण, पूरा वर्ल्ड वॉर हो गया दो दो, <laughs> because they didn't want this to happen. तो अब एक व्यक्ति ले गए, अब छिपा उपा के रखने में वो फंगस लग गई।
तो अब उनकी देखिए दशा देखिए एक और बड़ा बुरा लग रहा है कि अरे फंगस लग गई। फिर उन्होंने Sri Aurobindo को चिट्ठी लिखी, आपने हमको चित्र दिया, आपने कहा ऐसे रखना है, अब आपने हमें ये ज्ञान क्यों नहीं दिया कि इसके अंदर से फंगस लग सकती है, इसको हटानी है। <laughs> ये ऐसे बात, I claim thee for the world that thou hast made. धीरे धीरे वो सारी फंगस चली गई। ये डायरेक्ट आपको फर्स्ट हैंड बता रहा हूँ। आपका संसार है, आप क्यों नहीं आ रहे हो संभालने के लिए? ये प्रश्न उचित है, इसमें कोई, अम, गलत प्रश्न, भगवान को बुरा नहीं लगेगा। वो कहेंगे एक तो हुआ एक लिविंग जेन्युइन आदमी, नहीं तो सब तो आकर के मुझे कहते हैं या तो मेरे भाई, उम, अ, बच्चों को देखभाल कर दे भगवान, हस्बैंड वाइफ का ज़्यादा नहीं करते, केवल एक करवा चौथ के दिन, फिर बाकी दिन बच्चों का, बच्चों को देखभाल कर दे, या फिर वो कहते हैं कि हम निर्वाण की ओर। तो एक तो है जो लग रहा है जिंदा है, जिसके अंदर दिल है धड़क रहा है, भगवान देखो ये पीड़ा, कम कम मदर कम। ये वो कहती हैं कि I claim thee for the world that thou hast made. अब आगे ये क्वेश्चन है जो हैंगिंग है, जो Savitri में भी हम देखते हैं। If man lives bound by his humanity, आपका यही कहना है ना कि मनुष्य नहीं चेंज होगा, okay. If man lives bound by his humanity, if he is tied forever to his pain, देखिए क्या इसका मतलब है। नहीं देखेंगे Sri Aurobindo का योग बड़ा कठिन है, ठीक है, 200-300 साल गुजरने दो, काल की धारा ले जाएगी सुपर ह्यूमैनिटी की ओर। उसके बाद हम कहेंगे ये कौन से लोग हैं नमूने जिनके ये पता नहीं कहाँ से इंट्यूटिवली इनके अंदर ज्ञान आता है, इनके अंदर एक अलग तरह का प्यार है, हम they, they will become just like नमूनास। पर आपके पास वो how to take that leap, because काल की गति ऐसे चलती है ना, इसको बायोलॉजी में कहा जाता है सॉल्टेटरी लीप्स, इवोल्यूशनरी लीप। तो ये आवर ऑफ गॉड है, जब आप लीप ले सकते हो पूरी सहायता मिलेगी। लेकिन अगर मनुष्य नहीं चाहता है, वो यही चाहता है कि नहीं हम मनुष्य बने रहें और मनुष्य में सुख दुख है हम भोग लेंगे, हमको यही पसंद है चाहे जो भी कारण हो उसका, तो माँ कहती ठीक है, यदि यही अगर है तो भी let a greater being then arise from man, the super human with the eternal mate and the immortal shine through earthly forms. तो ये Sri Aurobindo से किसी ने पूछा था कि सर मंशा क्या है, होना क्या है, आप तो डायरेक्ट बताते नहीं हो, because he knew कि जैसे मैं बोलूंगा फोर्सेस विल अटैक। कहते हैं इतना तो निश्चित है कि अर्थ विल बी सेव्ड। सर ये आधा अधूरा उत्तर नहीं, मनुष्य का क्या होगा? कहते हैं earth will be saved, regarding humanity mother has left the question hanging and I can only do the same. ये फोर्टीज की बात है। ऑफ कोर्स सुप्रामेंटल मैनिफेस्टेशन हो गया है तो थिंग्स आर डिफरेंट।
उसके बाद माँ कहती है Sri Aurobindo से जब भी मैं कहती हूँ, कहते हैं मनुष्य तैयार नहीं है, रेडी नहीं है। पूरा जीवन उन्होंने इसलिए कि मनुष्य तैयार नहीं। क्यों तैयार नहीं है? बड़ी सिंपल सी चीज़ है, ओपनिंग टू ग्रेस। आप देखिए कितने डाउट लाएगा, कितने सारे चीज़ों में बधा रहेगा। स्ट्रेंज है, I have not understood this phenomena. अगर कोई कंप्लीटेस्ट आंसर है जीवन की समस्या के लिए तो Sri Aurobindo के पास है। और मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि एज ए डिवोटी और एनीथिंग लाइक दैट, सब, सब स्टडी करके कह रहा हूँ, ईस्टर्न वेस्टर्न लिटरेचर जितनी पॉसिबल, अ, माथापच्ची कर चुका हूँ, और तब कह रहा हूँ कि यह आंसर नहीं है कहीं पर, और इसके लिए I am ready to, uh, take anybody's question. लेकिन फिर भी अंत में वही कहता है नहीं हम तो वो ब-, वहाँ जाते हैं, वहाँ पे ताल मंजीरा बजा के बड़ा अच्छा लगता है। अंत में वहीं पर आ जाता है, इनर्शिया, कंफर्ट जोन, जो भी कह लीजिए, वो आसान है क्योंकि आप आजकल डिजिटल आरती भी कर सकते हो, दान भी दे सकते हो। <laughs> इनर चेंज ये मत बोलो, हम जो हैं हम नहीं सुधरेंगे, वो फिल्म आई थी ना, हम नहीं सुधरेंगे, हम तो ये रहे। तो माँ कहती ओके, लेकिन ग्रेटर बीइंग तो आएगा धरती पर, दैट विल सेव अर्थ। तो यहाँ समस्या केवल मनुष्य की नहीं है, मनुष्य को सौभाग्य प्राप्त है, समस्या अर्थ की है। यदि मनुष्य इसका लीडर रहा तो विनाश की ओर जा रही है। तो कहती है let a greater being then arise from man, else were creation vain and this great world a nothing that in time's moment seem to be. यदि मनुष्य अंत है तो I agree कि दिस इज वेन। कितनी आधी अधूरी रचना है, इसको कोई कैसे संतुष्ट रह सकता है? मुझे आज तक यही नहीं बात समझ आई कि लोग मनुष्यता से इतने संतुष्ट कैसे रहते हैं। आप ये नहीं जान सकते कि अगले क्षण क्या होने वाला है। ये तो आपकी सोच, बुद्धि और शक्ति की सीमा है, और जितनी सीमाएं तो प्रेम अपने अलावा बहुत हुआ तो बच्चे को, परिवार भी नहीं, वो भी जब तक बच्चा आपकी बात पूरी सुन रहा है। जिस दिन बच्चे ने कहा dad I don't really you know you may be wrong, what, मैं गलत हो सकता हूं, मैं भगवान हूं, पता नहीं तुझे, मैं पारब्रह्म परमेश्वर का साक्षात स्वरूप हूं। <laughs> जब मैं पति, जब मैं पति था तब भी मैं देव था, पति देवता, और अब तो मैं पिता हो गया, थोड़ा बहुत लेटर्स का फेरबदल है। तू मुझे कहने की ये हिम्मत कैसे कर रहा है कि मैं गलत हो सकता हूं? नरक में जाएगा, रौरव कुंभी पाक जो भी। अब नरक का डर नहीं लगता है लोगों को, तो कहते हैं मैं अपनी तो दखल दे दूंगा तुझे अपने <laughs> पैसों से। बच्चे और स्मार्ट हो कहते हैं कोई doesn't matter, life will begin.
<laughs> बहुत अच्छी बात है, मेरे अंदर है वो क्षमता कि मैं, this is the kind of generation जिसमें होप है। <laughs> वो वाली नहीं कि माता पिता के दौलत पे आँख लगी हुई है, मम्मी आप कितने अच्छे, पापा आप कितने अच्छे हो। जिस दिन दौलत नाम में आई, चले हम लोग मोक्ष धाम <laughs> वाराणसी में। अब बच्चे कहते हैं doesn't matter, we will find our way, figure out. एक वर्ड बड़ा सुंदर है, फिगर आउट। तो यही है कि अगर ये नहीं है तो फिर संसार में क्या है। लेकिन आगे कहती हैं, but I have seen through the insentient mask, I have felt a secret spirit stir in things. लेकिन मैंने देखा है, घूंघट का पट खोला है, संसार का मुखड़ा मैंने हटा करके आपको देखा है। इसलिए Sri Aurobindo के योग में जो first thing is to see the divine everywhere and in everything. Don't translate it into action ignorantly, but see him in all things. और केवल मनुष्य नहीं, घटनाओं में, परिस्थितियों में, सब चीज के अंदर। ये फर्स्ट स्टेप है। Sri Aurobindo yoga and its objects में बताते हैं फर्स्ट स्टेप समता का। वो ये नहीं कहते कि अच्छा आप डिवाइन सब में तो फिर आप बोलो चलो आओ हम गले मिलते हैं, ये नहीं कह रहे हैं Sri Aurobindo. पर first step is to see the divine in everything. Law of action will come later, लेकिन ये पहला स्टेप है। तो वो कहती है but I have seen, I have felt a secret spirit stir in things, carrying the body of the growing God. मैंने देखा है कि भगवान, God shall grow up while the wise man talk and sleep. TV वाले बोलते रहते हैं कि अगले साल कोरोना आएगा कि नहीं। भगवान कह रहे हैं कोरोना आए ना आए, मैं बड़ा हो रहा हूँ, विद और without corona. God is growing through मछली एंड, तो दश अवतार की कहानी है ना। It looks through veiling forms at veilless truth. Veiling forms जो हैं उनके मनुष्य के अंदर ये दृष्टि आती है यदा कदा, जहां पर वो उस सत्य को देख पाता है जो उसके अंदर छिपा हुआ है। It pushes back the curtain of the gods. यही तो मनुष्य की यात्रा है। जो मनुष्य प्रगति नहीं चाहता, सीमाओं का अतिक्रमण नहीं करना चाहता, जो पर्दा उठा के पीछे केवल भगवान ने भगवान ने मान लेने से क्या है, हम भी तो देखें कि कैसी सूरत है। तो ये होना चाहिए मनुष्य के अंदर जज्बा। मान लेना तो रिलीजन है, ये तो सेमिटिक रिलीजन करते हैं कि भगवान है वो आपको सजा देगा, दंड देगा, एक दिन आएगा जब आप सब ग्रेव से उठोगे। भारतवर्ष में तो ये नहीं है। भारतवर्ष में तो है कि हम घूंघट का पट खोल के पिया से मिलेंगे। हम इससे काफ़ी संतुष्ट नहीं हैं कि भाई भगवान है मान लिया, हम देखना चाहते हैं, कम से कम ये प्रयास तो हो। It pushes back the curtain of the gods. कुछ तो थोड़े थोड़े कर्टेन जाएंगे। अगर आपने एक, एक जीवन में पूरा नहीं भी देखा तो आप कर्टेन्स को तो पुश करोगे।
It pushes back the curtain of the gods. It climbs towards its own eternity. Savitri यहाँ कह के रुक जाती हैं। और अब वो समय आ गया है जब Supreme has to take the final call तथास्तु का। तो बहुत सुंदर समय देखिए, always it happens like this, we are closing in on the new year. <laughs> So it is. अगली बार हम लोग पढ़ेंगे सुप्रीम का फाइनल वर्डिक्ट। तब तक प्रतीक्षारत, डेट, अगली डेट। <laughs> नमस्ते।